Hello everyone, very good morning to all of you. आज के इस वीडियो में 16 सितंबर 2022 के CurrentAffairs हम लोग डिस्कस करेंगे। पीडीएफ और टेलीग्राम दोनों का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप दोनों को वहां से अवेल कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट ने कल के वीडियो में कमेंट किया था कि सबको एक ही तरीके की प्रॉब्लम हो रही है कि आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि पीडीएफ का लिंक कहाँ है। तो आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, जहां पर सबसे ऊपर आपको टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक मिलेगा। उसके तीन चार लाइन छोड़ने के बाद आप देखोगे कि वहां पर लिखा हुआ है PDF Link और उसके सामने ब्लू कलर का एक लिंक होगा। जब आप उस पर क्लिक करते हो तो डायरेक्ट आप पीडीएफ पर पहुंच जाते हो और वहीं से आप आंसर की के साथ पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। डेली की जो आंसर की के साथ पीडीएफ होती है वो आपको इसी तरीके से डिस्क्रिप्शन में डेली मिलती है। बहुत सारे स्टूडेंट इसको अवेल करते हैं, एक बार आप ट्राई करके देखिए। अगर फिर भी ना मिले तो आप मुझे बताइएगा, मैं कल के वीडियो में आपको लाइव ही बता दूंगा कि कहाँ पर पीडीएफ होती है। चलिए अब शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs. बट सबसे पहले बात करेंगे कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि भारत के आज तक जितने भी प्रधानमंत्री हुए हैं उनमें से सबसे छोटा स्पैन ऑफ ऑफिस टेन्योर किसका था, मतलब सबसे कम टाइम पीरियड तक अपना कार्यकाल किसने सर्व किया है। तो सही आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने चौधरी चरण सिंह भी आंसर दिया था, लेकिन आपको बता दूं चौधरी चरण सिंह ने जुलाई 1979 में सरकार बनाई थी और इनकी सरकार चली थी जनवरी 1980 तक। तो आप देख सकते हो करीब छह महीने तक इन्होंने अपनी सरकार चलाई थी। लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी पहली बार सत्ता में आए थे उन्नीस सौ छियानवे में और ये दिन था 16 मई का और इनकी सरकार 1 जून तक चली थी। तो मतलब 13 दिन तक केवल इनकी सरकार चली थी। उसके बाद ये उन्नीस सौ अट्ठानवे में आए और उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में आए और तब से लेकर 2004 तक ये सरकार में बने रहे। तो अल्टीमेटली देखा जाए तो मात्र 13 दिन की सरकार चलाने वाले Atal Bihari Vajpayee shortest span in office tenure के प्राइम मिनिस्टर हैं। सही आंसर है डी। अब चलिए शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs. पहला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में दुनिया के पहले ऐसे क्रिकेटर कौन बन गए हैं जिन्होंने ट्विटर पे 50 मिलियन फॉलोअर्स का माइलस्टोन अचीव कर लिया है? यह है विराट कोहली। आज तक इनके अलावा कोई भी ऐसा क्रिकेटर नहीं है दुनिया में जिसने 50 मिलियन फॉलोअर्स को अचीव किया हो ट्विटर के अंदर। अगर इंस्टाग्राम की बात करें तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो है नंबर वन पे पूरे दुनिया में, 450 मिलियन फॉलोअर्स हैं। लियोनेल मेसी दूसरे नंबर पे हैं जिनके 333 मिलियन फॉलोअर्स हैं और तीसरे नंबर पे विराट कोहली हैं जिनके 212 मिलियन फॉलोअर्स हैं। ट्विटर की स्थापना साल 2006 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया और अभी कुछ टाइम पहले ट्विटर के नए सीईओ बनाए गए थे भारतीय मूल के पराग अग्रवाल। क्या नाम है इनका? पराग अग्रवाल।
अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने अभी कौन से राज्य के आठ ट्राइबल मिलिटेंट ग्रुप्स के साथ पीस एग्रीमेंट साइन किया है? तो ये हैं आसाम के आठ ट्राइबल मिलिटेंट ग्रुप्स। देखिए, ट्राइबल मिलिटेंट्स ग्रुप का मतलब यहाँ पर यह है कि आसाम के अंदर ये आदिवासी लोग कुछ ऐसे हैं, या फिर आप बोल सकते हो ऐसी आदिवासी जनजातियां हैं जिन्होंने अपने खुद के ग्रुप्स बना लिए हैं और सरकार के खिलाफ इन्होंने मोर्चा छेड़ दिया था। इनमें से काफ़ी कुछ इस तरीके के नाम से हैं, जैसे कि Santhal commando force, Birsa commando force, Adivasi people's army, Adivasi national liberation army या फिर आदिवासी कोबरा। इस तरीके से इनके नाम हैं। भारत सरकार के द्वारा साल 2012 में इनके साथ सीज फायर किया गया था और अभी तक 10 साल से सीज फायर चल रहा था, इसका उल्लंघन इन्होंने नहीं किया। लेकिन अभी अल्टीमेटली भारत सरकार के सामने इन आठ के आठों समूहों ने सरेंडर कर दिया है। तो अब भारत सरकार इनसे टॉक कर रही है और ये जो अभी पीस एग्रीमेंट पर साइन हुए हैं ये अमित शाह की अध्यक्षता में हुए हैं। ये जो पूरी मीटिंग थी इसको लीड किया था होम मिनिस्टर अमित शाह ने और उस टाइम पर आसाम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा भी वहां पर मौजूद थे। आसाम के गवर्नर हैं इस टाइम पे डॉक्टर जगदीश मुखी। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा राज्य है जिसने अभी हाल ही में अमृत सरोवर लेक्स मिशन अमृत सरोवर के अंतर्गत टॉप किया है पूरे भारत में? तो सबसे ज़्यादा अमृत सरोवर बनाए गए हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, यूपी ने इसमें टॉप किया है। 8642 अमृत सरोवर हैं यूपी के अंदर। दूसरे नंबर पे एमपी है 1668, तीसरे पे जम्मू कश्मीर 1548, चौथे पे राजस्थान आठ सौ अट्ठानवे और पांचवें नंबर पे तमिलनाडु 818। देखिए, अमृत सरोवर का मतलब यह है कि आर्टिफिशियल पॉन्ड बनाया जाता है, एक बड़ा सा गड्ढा खोदा जाता है ज़मीन में और उस पर प्लास्टिक से उसे कवर किया जाता है और उसके बाद बारिश का पानी इसमें संरक्षित किया जाता है। तो ये पानी को बचाने का एक तरीका है फ्यूचर के लिए। इस पानी का यूज़ सिंचाई के पर्पज़ से भी हो जाता है, आसपास के जो जीव जंतु होते हैं वो इस पानी को पी भी सकते हैं और इसके अलावा इंसानों के पीने के लिए भी इस पानी का यूज़ किया जा सकता है। केवल इतना ही नहीं, इसको अच्छे से संरक्षित करके बहुत सारे कामों में ये पानी यूज़ हम लोग कर सकते हैं। तो इसमें यूपी गवर्नमेंट ने टॉप किया है। उत्तर प्रदेश सरकार का लक्ष्य है आने वाले टाइम में पूरे यूपी के अंदर एक लाख बीस हजार अमृत सरोवर बनाए जाने का। तो अभी एक लाख बीस हजार अमृत सरोवर में से केवल साढ़े आठ हजार ही बने हैं, तो स्टिल यूपी नंबर वन पे। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में एक किताब लॉन्च करी गई है। इस किताब का नाम है will power the inside story of the incredible turn around in India's women's hockey. ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस किताब को लिखा है सोजर्ड मरिज ने। सोजर्ड मरिज ने। अब ये हैं कौन? तो ये नीदरलैंड की हॉकी प्लेयर रह चुकी हैं। इसके अलावा अगर बात करी जाए तो अभी 2017 में इनको इंडियन हॉकी टीम, जो कि विमेंस हॉकी टीम है, उसके कोच के रूप में भी इनको अपॉइंट किया गया था। तो इनके द्वारा इंडियन विमेंस हॉकी के ऊपर लिखी गई ये पूरी किताब है।
अगला क्वेश्चन है, अभी कुछ टाइम के बाद एक्सरसाइज काकादू 2022 होने वाली है। इस एक्सरसाइज में इंडियन नेवी की तरफ से आईएनएस सतपुरा और P eight I maritime patrol aircraft हिस्सा ले रहे हैं। तो इस बार की जो काकाडू एक्सरसाइज है ये कहाँ पर होने जा रही है? यह एक्सरसाइज कंडक्ट करी जाएगी ऑस्ट्रेलिया में, और ऑस्ट्रेलिया में कहाँ पर? डार्विन में, डार्विन। इसमें अगर देखा जाए तो टोटल 20 कंट्रीज हिस्सा लेंगे आने वाले टाइम में। ये दो सप्ताह तक चलेगी एक्सरसाइज, मतलब आप बोल सकते हो चौदह दिन तक, जिसमें से सात दिन पोर्ट बेस एक्सरसाइज होगी और सात दिन सी बेस एक्सरसाइज होगी। पोर्ट बेस का मतलब समुद्री किनारे पर एक्सरसाइज होगी और सी बेस का मतलब कि समुद्र के बीच में एक्सरसाइज होगी सात दिन। और ये जो एक्सरसाइज है इसको के ए ट्वेंटी टू के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? के ए ट्वेंटी टू। काकाडू 2022 की थीम है इस बार पार्टनरशिप, लीडरशिप एंड फ्रेंडशिप। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में कौन सा शहर है जिसके द्वारा 17 सितंबर को स्क्वाड गेम डे के रूप में मनाया गया है? तो ये है लॉस एंजल्स, अमेरिका के अंदर। अब देखिए स्क्वाड गेम्स है क्या? स्क्वाड गेम एक तरीके की नेटफ्लिक्स के अंदर साउथ कोरियन सीरीज है। ये पहली कोरियन सीरीज थी जो कि नेटफ्लिक्स में लॉन्च हुई थी और इसको इतना ज़्यादा प्यार मिला है यूएस में कि ये नंबर वन रीच पर पहुंच गई है। और इसको इस बार 14 एमी अवार्ड्स के लिए भी नॉमिनेट किया गया था जुलाई के महीने में। तो नाम ध्यान रखिएगा, स्क्वाड गेम डे के रूप से मनाया जाएगा 17 सितंबर को। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी अभी हाल ही में कौन से दिन मनाया गया? हिंदी में इसको अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस बोला जाता है। ये दिवस 15 सितंबर को मनाया गया। इस दिवस को मनाने के पीछे का उद्देश्य ये है कि डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथ करना। दुनिया में हर एक देश के अंदर डेमोक्रेसी होना चाहिए। मोनार्क सिस्टम को हम लोग बहुत पीछे छोड़ चुके हैं। परिवारवाद से कभी भी एक अच्छा शासन नहीं हो पाया है, आप इतिहास उठा के देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, एक किताब अभी हाल ही में लॉन्च करी गई है। इस किताब का नाम है Rajini's Mantras life lessons from India's most loved superstar. ये किताब रजनीकांत के ऊपर लिखी गई है, इनके लाइफस्टाइल के बारे में लिखी गई है, किस तरीके से ये लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, पब्लिक के साथ किस तरीके का इनका एक अलग ही रिलेशन है, इनकी आइकॉनिक स्पीच हैं कुछ जो कि इस किताब में कंपाइल करी गई हैं। तो इस किताब को लिखा है पीसी बाला सुब्रमण्यन ने। ये जो आपको पिक्चर में अंपायर दिख रहे हैं इनका नाम है असद राउफ। अभी हाल ही में इनका निधन हो गया। ये कौन से देश के क्रिकेट अंपायर थे? तो ये पाकिस्तान से बिलोंग करते थे और इनको अभी हाल ही में कार्डियक अरेस्ट हुआ है 66 की एज में, तो इनका निधन हो गया। अगला क्वेश्चन है, अभी recently common service centre special purpose vehicle e governance India के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? तो जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं ये 1990 बैच के सीनियर आईएएस अधिकारी हैं संजय कुमार राकेश। इनको अपॉइंट किया गया है managing director of common service centre में। कॉमन सर्विस सेंटर जो ये हैं ये ministry of electronics and IT के अंतर्गत कार्य करते हैं। संजय कुमार राकेश जी इससे पहले additional chief secretary of India भी रह चुके हैं। फिच रेटिंग एजेंसी जो है ये एक फाइनेंशियल रेटिंग एजेंसी है अमेरिका की। इसने अभी हाल ही में 2022 से 23 के सत्र के लिए भारत का जीडीपी ग्रोथ कितना प्रिडिक्ट किया है? तो इस बार फिच ने जीडीपी ग्रोथ प्रिडिक्शन दिया है 7% का। आपको बता दूं इससे पहले भी फिच ने 7.8% का प्रिडिक्शन दिया था, लेकिन बाजार में स्लो डाउन को देखते हुए इसको घटाकर 7% कर दिया है। फिच ने 2023 के लिए भी एक प्रिडिक्शन दिया है, पहले भी इन्होंने दिया था 7.4% का, लेकिन 2023 के लिए भी 7.4% से इसको घटाकर अब इन्होंने प्रिडिक्शन दिया है 6.7% का। अगला क्वेश्चन है, एयर इंडिया ने फैसला लिया है कि ये रीब्रांड करेंगे खुद को। रीब्रांड का मतलब अब एयर इंडिया का नाम बदल जाएगा। इसको किस नाम से जाना जाएगा? तो इसको विहान के नाम से अब जाना जाएगा बहुत जल्दी। और एयर इंडिया की स्थापना 1932 में करी गई थी मुंबई में, लेकिन इसका हेडक्वार्टर है आज की डेट में नई दिल्ली में। अभी कुछ टाइम पहले एयर इंडिया को जब टाटा ग्रुप ने फिर से परचेज कर लिया है तो इसके नए सीईओ बनाए गए थे कैंपबेल विल्सन। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कैंपबेल विल्सन, ये इसके नए सीईओ हैं। और आपको तो पता ही है ये पहले भी टाटा ग्रुप के हाथ में थी, फिर ये भारत सरकार के हाथ में चली गई थी। अभी कुछ टाइम पहले टाटा ने इसको फिर से एक्वायर कर लिया है। टाटा ने इसके पूरे 100% स्टेक्स खरीद लिए हैं और इसके लिए भारत सरकार को 18,000 करोड़ पे किए हैं टाटा ने। अगला क्वेश्चन है, भारत का ये कौन सा चिड़ियाघर है जिसको पूरे भारत में बेस्ट जू डिक्लेयर किया गया है अभी? तो सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर रहा है Padmaja Naidu Himalayan zoological park, और ये कहाँ पर है? ये है दार्जिलिंग का चिड़ियाघर कहलाता है। सो आंसर है फोर्थ वन। दूसरे नंबर पे अर्गनार अन्ना जूलॉजिकल पार्क रहा जो कि चेन्नई में है, और तीसरे नंबर पे श्री चामराजेंद्र जूलॉजिकल गार्डन जो कि मैसूर में है। तो ये टॉप थ्री जू हैं पूरे भारत के अंदर जो कि डिक्लेयर किए गए हैं सेंट्रल जू अथॉरिटी के द्वारा अभी इस रिपोर्ट में जो रिलीज किया गया है उसके आधार पर। और अगर बात करें पद्मजा नायडू हिमालयन जूलॉजिकल पार्क की, तो यह काफ़ी पुराना है, इसकी स्थापना 1958 में करी गई थी।
अब मेरा आज का क्वेश्चन आपसे बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, आप में से कितने लोग बता सकते हैं कि इनमें से किसको लायन ऑफ मराठा, मराठा शेर के रूप में जाना जाता है? अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। आप में से ऐसे स्टूडेंट जो कि आने वाले किसी भी एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आपको पता है कि आप जीएस में स्कोर नहीं कर पा रहे हो, या फिर आपको बहुत कठिन लग रही है जीएस, या कुछ समझ में नहीं आता है, तो जीएस जीके का फाउंडेशन बैच मैंने नया अभी हाल ही में स्टार्ट किया है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से डायरेक्टली सब्सक्राइब करके ये बैच ले सकते हो। ये बैच डेली दोपहर में तीन बजे इसकी क्लास चलती है। आज सोलह तारीख है, लास्ट डे है ऑफर का, तो आज आप फ्लैट ट्वेंटी परसेंट का ऑफर अवेल कर सकते हो Varun triple seven discount code पर। तो बैच के लिंक पे क्लिक करिए, discount code Varun triple seven लगाइए, ट्वेंटी परसेंट फ्लैट आज रात बारह बजे तक आप अवेल कर सकते हो। ये बैच बिल्कुल नया है, इसमें मैंने मिडवल हिस्ट्री से अभी शुरू किया है। इसके बाद पॉलिटी, ज्योग्राफी, साइंस, इकोनॉमिक्स सब कुछ मैं यहाँ पर आपकी कवर कराऊंगा एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज की बात यहीं तक। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।